पस्चिम घाटों में से एक महत्वपून सामराज्य है वो है सिरु मलई सामराज्य उस राज्य पर राज करने वाला जमीदार वनिधिरायन वो कला के ख्षेत्र में रुची रखने वाले बहुत ही दिल्चस्पाद्मी है एक दिन एक पेंटर के जरीए चीन में एक तांत्रिक के द्वारा बनाए गए एक जादूई आईना के बारे में उन्हें पता चलता है वो जादूई आईना अभी वर्मा में है ये पता चलने के बाद जापान के आमी के कंट्रोल में रहने वाले वर्मा पर अंग्रेजों ने हमला करके उसे अपने कबजे में कर लिया वहाँ पर कई सालों से रहने वाले तमिल लोगों की जमीन जायदाग छीन कर उन्हें अपने ही गाउं से बाहर कर दिया गया जब वो तमिल लोग अपने ही देश अपने ही गाउं को छोड़ कर भगाये जा रहे थे तब जमीनदार वनिथिरायन उस जादूई आइने को खरीदने के लिए वर्मा आते हैं दुनिया के बहुत बड़े बड़े समराट, राजा, जमीदार, सामराज जो चलाने वाले उस जादूई आइने को हासल करने के लिए प्रतियोगिता करने लगे आप सोच भी नहीं सकते जितनी कीमत उस जादूई आइने की लगने लगी उसकी वज़े सिर्फ एक ही है, जब कोई नई चीज पुरानी हो जाती है तो लोग उसे ठुकरा देते हैं लेकिन जब किसी पुरानी चीज में नई चीजें डाली जाती है तो उसमें एक नई जान आ जाती है जाती है जाता है कि अगया है कि मर्ली टाइम हो गया चल बागी काम कल करते हैं अरे भाई आप जाओ ना, भावी घर पर अखेली होगी, थोड़ा सा काम बचा है, मैं पूरा करके आता हूँ न, ए भाई को लेकर जाना देखा न, हमारे जाने के बाद तू क्या करेगा, हमें पता नहीं है क्या, अरे यार ये लॉज नहीं, होस्टल है होस्टल भाई, अभी सब लोग मटन मटन करके कुछ कह रहे थे, देख ले न, बाकी तेरी मर्जी भाई, दो दिन से यहां परूँ मैं, किसी को कुछ पता चला क्या भाई आप जाओ न, चल रहे चलते हैं, सही उमार प्रशादी ना करने से ऐसा यह दोर दोर भटकना पड़ता है जब से वह मनी के साथ घूमने लगा न, तब से ही यह ऐसा हो गया है हहाँ है हलो है कहा है और है तू मैं किस साथ बाहर आया हम कितने देर से तेरा इंदिजार कर रहा हूँ मैंने बताय था ना, नहीं आप आऊंकी अगर तू आज नहीं आई ना तो हम दोनों ने जो किया था वो वीडियो वाइरल कर दूँगा तेरा तू मैं इसा कुछ मत करना प्लीज मेरी शादी होने होने तू अपनी बगवास बंद कर रहे बॉइज होस्टल में 1013 जल्दी से आजा आज तो मेरा पूरा मूड बन गया है बस वो आज है अपने अब बंद होते है हुँ यह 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 यहलवरो पहारtar आया हुँ नाााााााााााा! झाल झाल कि अट्ट कि अटॉड़ है उड़ा है कि उड़ें और सुल्ट कि अटॉड़ा है अटने है ंब तो अब तो अगाइ कर दो! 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 झाल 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 लाइब शुरू कर दिया यार शुरू कर दिया तू हर्जा हाँ ओके ओके हाँ फ्रेंड्स हाँ फेस्बुक पर लाइब हूँ यार कॉलेज के बारे कुछ बोलो ना तुम लोग हाँ मेरा नाम मैदू है मैंने अभी फर्स्ट यर में जॉइन किया है नया कॉलेज स्टार्ट कर के हमारी जनेरेशन को जो कुछ भी सिखा रहे है उसे अप्रेशियेट कर क्या क्या पाता क tara मुझे को चाह ने लेकिन बहुत एक्साइटी नो thank you thank you thank you Wow my name is Simon I am from France I just love this sculpture in South India so I have travelled all the way from Paris to learn this heart and I am so happy to be here thank you thank you वाहाँ इदर भी दर भी वहाँ बेभी मेभी मेभी क्या बाद है आलो सेर सर कॉलेज के बारे में कुछ बताईये ना क्या बताऊं ओके आप मेरा नाम है मदन मैं कॉलेज में फर्स्ट यर में हो अब ठीक है ना बस इतना ही चाँ ठीक है जा अभी हाई है हाई बीजी हो किया नौट रियली बोलो कैसे बताऊं कुछ समझ में नहीं आ रहा है नर्वस भी हो रहा हूं मैं खुश भी हो रहा हूं कैसे बताऊं कोई बात नी जो भी है वह बता दो नहीं जाने दो अर्विंद मुझे बहुत सारा काम है बताऊ क्या बात है तुम्हारा फॉर्गोटन फॉरिस्ट डॉक्यमेंटरी है ना अमसर्डम डॉक्यमेंटरी फेस्टिबल में सेलेक्ट हुआ है सच क्या रहे हो अरे सिरियस्ली यह देखो इन्विटेशन क्या है ग्या प्रहुआ चाहिए इस मेरा सपना है जानते हो एं बढ़ा है इन्थ वर्या यार डॉंट वरी और वर्क इस डॉन ना थैंक ये भाई तिरको वाडन बुला रहा है तो उसने बताया कि आपने बुलाया मुझे तो प्रिंसिपल से तुमने क्या का है समझा नहीं सर तुने प्रिंसिपल से मेरे बारे में क्या का है मैंने तो कुछ नहीं कहा सर मैं यहां शराब पीता हूँ तुने प्रिंसिपल को जाकर बताया सर मेरे बारे में आपको किसी ने गलत बता दिया है सर कसम से मैंने आपके बारे में प्रिंसिपल को कुछ नहीं बताया एक थपड़ लगाऊंगा, पक्की खबर है कि तूने ही बताया है. तू और तेरे दोस्त जिस भी रूम में रहते हैं उसे खाली कर दे. ये ले, 1013 में शिफ्ट हो जा. सर, इसका और रूम बदलने का क्या संबंध है? ए, ले पकड़ इसे, पकड़ना, चल जा, आईए सर, कैसी रही आपके ट्रिप, घर पर सब लोग कैसे? सर, अभी-अभी हम लोग उस रूम में सेट हुए हैं, और इतनी चल्दिया बदलने को बोल रहे हो. तो यहाँ से जाएगा की नहीं? आखरी बार पूछ रहा हूँ. सर, मेरा रूम तयार हो गया क्या? यह लड़के आज ही खाली कर रहे हैं, उसके बाद आप उस रूम में जा सकते हैं. हे, हे मदन, प्रिंस्पल को तुने बताया, वाड़न को कैसे पता चला? अरे यार, वही समझ में नहीं आ रहा है, अपने साथ रहने वाले किसी ने इस बारे में बताया होगा. ठीक है छोड़, मैंने तो सची बुला ना. लिखन यार, वाड़न के नज़र तेरे उपर है, जरा समल के. हलो, हाँ माजी मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अच्छा, राजश को दूँ किया, एक मिनिट, मा है. मा, मैंने अपना फोल सर्विस में दिया है, कुछ हो तो मदन को फोन कर लीजेगा, ठीक है, ठीक है. अच्छा, एक हुआ है! कर दो ए मरन यहाना करहारा पर टाला का अपिर। कर दो को आपिर। मारा करेकेश क्या हुआ यार मदन हाँ मा बोलो पापा कैसे है क्या कहा एक्सिडेंट कब हुआ आपने मुझे बताया क्यों नहीं ठीक में अभी हाता हुआ मा नहीं मा आप पापा को फुंदो पापा आप साइकल पर क्यों गए आपको बस में जाना चाहिए था ना हलो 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 अरे तिखाओ ना प्लीज आर तोर सार की बनावन की बनावचनी की नुचत का बनावपन कारा लाऑ्य सवाबगी. ज कि हाँ , तोर सा computation क्याशे खाएम क्या ब छाक तोर सांट archु bik gaining जाब कि ऑनाय तोर एंद प्रिंसिपल से मिलना है आप इसमें साइन कर देजिए प्रिंसिपल का रूम का है सीदा जाकर रैट जाईएगा ठैक यू ठीके मैं उसर झाओ कॉम इन हलो सर हम हलो सर में नाम जैसमिन है भोलिये आम डोकुमेंटरी फिल्मेकर अन्य आप यूट्यूब चैनल कॉल यूड्रॉप्स तो किस मामले में आप यहाई है सर् непारेटoten के these सब्सक्राइब के बारे में एक डोकुमेंटरी बनाना चाहती हूँ आपके में इंटरनेत पर पढ़ा मैं अर्प्रक्रॉप्स एक पर के यूट्यूब चैनल के बारे में लमें में सुना था सर आपके कॉलेज की बारे में मैंने दू दिन पहले ही सोशल साइट पर देखा, एक आठिस्ट, I think मदन, उसका काम बहुत अच्छा है, I want to interview him. He is very talented, you should meet him. सर और इसकी बारे में मैं आपका इंट्वी ले सकती हूँ क्या? Yeah, why not? Okay, thank you, sir. Welcome. मैंने आपकी ओलाट पेंटिंग देखी, it was amazing. Thank you so much. आप वीडियो बनाने वाली हो? Yeah, why? जिने, वो मेरे हाथ पूरे गंदे है, किसी और दिन कर लेते हैं, ओके. तो फिर आज सिर्फ पॉँच नोट कर लेती हूँ, किसी और दिन इंटेवी लेती हूँ? जरूर. एक मिनिट. ठीक है, तो अपने बारे में बताएए. मुझे विदेश जाकर पैसे कमाने की बहुत इच्छा है, क्योंकि यहाँ से ज्यादा वहाँ अपनी कला को महत्व है. इसलिए यहाँ पढ़ाई करके सर्टिफिकेट लेकर मैं विदेश जाना चाहता हूँ. ठीक है, आपको पेंटिंग में कैसे इंट्रेस्ट आया? आपको पेंटिंग में विदेश जाना चाहता हूँ. है, मदन, तुमने अब तक मुझे पहचाना नहीं? जास्मिन? हम जिसे भी दिल से पैर करते हैं, वो फिर से चनम ज़रूर लेता है. You just need to recognize him. Sir, are you ready? Yes. Roll camera. Rolling. Yeah. Sir, इस कॉलेज को स्टार्ट करने का intention क्या है? मैंने इस कॉलेज को गवर्र्मेंट की लीज़ पर लिया है. इसका कारण ये है, कि जो कला खत्म होते जा रही है, उसे आगे की जेनरेशन के लिए वापस लना चाहता हूँ. Oh. यंग्स्टेस आपको इसमें support कर रहे हैं? Yeah, of course. More than what I expected. Sir, मैंने आपकी बारे में एक और बात सुनी है. आप arts of sculptures के अलावा पुनर जनम की बारे में भी काफी research कर रहे हैं. मैंने एक interview में सुना है. मुझे भी उसमें काफी interest है. In fact, मैंने उसकी बारे में काफी बढ़ा भी है. आपका कैसे इस विशे में interest जगा? पुनर जनम भी arts से संबंदित है. Oh. और एक painting की आत्मा को लेकर एक कभीता या कहानी भी लिख सकते हैं. उसे तरह एक novel की आत्मा को लेकर एक film बना सकते हैं. So the soul still keeps some traveling. इंसान जब मरता है तो उसका शरीर मरता है. उसकी आत्मा नहीं मरती है. Interesting. पुनर जनम को लेकर कुछ प्रूफ्स है क्या? या, the great psychiatrist Dr. Ian Stevenson लगभग 40 साल 3-4000 केस के study करके reincarnation scientific proof दिये हैं. लेकिन हम लोग उससे पहले हर बिड़ी से उसे follow करते आ रहे हैं. जैसे कि अपने परिवार में कोई बुजुर्ग मर जाता है और उसके बाद हमारे घर में कोई बच्चा जनम लेता है. तो हम लोग बच्चे का नाम कभी-कभी उसी के नाम पर भी रखते हैं. आच्छा सर, ये जनम भी पिछले जनम से जुड़ा हुआ है, ऐसा कहते हैं. क्या ये सच है? सी, पिछले जनम में हमारी जो च्छाएं पूरी नहीं होते हैं न वगले जनम में आती हैं. क्योंकि हमारी जिन्दगी एक लाइफ साइकल की तरह है. After all, life is also a cycle. कुछ लोगों को पिछले जनम की सारी चीज़ें याद रहती हैं. कुछ लोग ऐसी जगाओं पर जाते हैं, जो नहीं लगता है, कि वो पहले भी इस जगाओं पर आचुके हैं. और ज़्यादा तर लोगों को ऐसी चीज़ें याद नहीं आती हैं. इसलिए उन लोगों को पुनर जनम की बातों पर विश्वास नहीं होता है. मैंने एक आर्टिकल में कुछ पढ़ा था, सर. उस लड़के की गरदन पर एक मार्क था, वो क्या है जब मैंने पूछा, तो पता चला कि वो पिछले जनम में फासी में लटक कर मरा था, और वो मार्क उसी रसी का है, ऐसा उसने बोला, और जब पता लगाया तो बात सच निकली. पिछले जनम में हमारी जो शकल होती है, इस जनम में भी वही होती है? वो सिर्फ फिल्मों में ही पॉसिबल है, अगले जनम में आत्मा सिर्फ साथ आती है, पर एक्जामपल फिछले जनम में जो लड़का था, वो इस जनम में मक्खी बन सकता है, साप बन सकता है, लड़की बन सकता है, पंची बन सकता है, कुछ भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है भी हो जहए बना लाओ भी लाओ भी हो भी लगी हो दुड हो दॉन तुमने मुझे यहां क्यों बुलाया इस मूर्थी को देखने के लिए इससे देखने के लिए अरे यह तो मैं हर रोज अपने रूम से देखता रहता हूँ क्लाइमिट कितना अच्छा है मैं कुछ और सूच कराया था यह क्या एक finance student होने के बावजे तुम्हें यह पता नहीं कभी भी sculpture को सर्फ night में देखना चाहिए तब ही उसकी curves अच्छे से दिखते हैं इस तरह ओड कर रहेगा तो कैसे यह यह तो तुम्हें फोन पर बताना चाहिए था at least मुझे किस तो मिल जाती लेकिन एक बात है मैंने इस मूर्थी को पहले कहीं देखा है ऐसा लग रहा है अच्छा कहां पर देखा है पता नहीं लेकिन मैं से रिलेट कर सकती हूँ अंदर जाओ बाहर खड़े होकर क्या कर रहे हो तुम लोग लाइट आफ करके सोजाओ सर मेरे रूम का फैन नहीं चालू हो रहा है एक दिन एड़्जस्ट नहीं कर सकते क्या हलो मदन हां बोल वार्डन राउंड्स पर आया हुआ है तू चल्दी से आजा जा अगया है अग सुब्धर दूंदें मिलन करा आ ठीक है अंडर हमदर सिगनल नहीं मिला सब्सक्राम करा है अ घॉह तू बाहर जा सर पहले प्रिंसिपल से मिलकर आ उसके बाद एंट्री मिलेगी सर मैं established है पिर प्रिंसिपल से मिलने के बाद ही दहा अने पाए अगर आया तो तुम्हारी खैर नहीं ठेक समझ गया ना समझ गया सर अब ओलो इंप अंअए पता नहीं यांपर काई में कौन है पता नहीं पेड के ऊपर बेज़ा हुआ था पेड के ऊपर हां कोई तो पागल होगा तुम्हारो मत है कि का अफ हुierung हु तो फ्यान व्याए व्या व्या व्याए वु रह व Alors व्याए ऑ़ land ऑ़ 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 झाल झाल यहां क्या कर रहे हों? मैं तुम्हें कब से रून रही हूँ? तुम्हें पता है ना क्या हुआ है? अहां मदन, उसी बारे में बात करने के लिए कॉल किया था. क्या प्राब्लम थी उसे? क्यों सूसाइड किया उसने? पता नहीं. वसंद किसी से ज्यादा बात नहीं करता था मैं जब भी सोच रहा हूँ तो मुझे आपने आप में गुटन सी हो रही है मेरी आँखों के सामने वो लटक रहा था ठीक है तुम टैंशन मतलो लेकिन एक बात है तुम्हारे होस्टल में होने वाला ये पहला सुसाइड नहीं मैंने डॉक्यूमेंटरी के लिए तुम्हारे कॉलज के बारे में बहुत सी डीटेल्स कलेक की है ये देखो एक साल पहले जब बॉइस होस्टल बन रहा था तब वहां रहने वाले एक पेंटर ने ससाइड किया था ये कौन सा अकबार है दिन चरिया वहां जाके सर्च करें तो कुछ लीड़ी मिलेगी इस रूम के नंबर को देखो उसी रूम में वो पेंटर मरा था वसंद जिसमें मरा वो भी वही रूम है मैं भी उसी रूम में रहता हूँ मुझे शुरुआत में ही थोड़ा बहुत तो शक हुआ ही था इस हांस्टल में होने वली ये दूसरी आत्मात्या है सर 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 उस रूम में बहुत सारी परिशानी है महरवानी करके दूसरा रूम दिला दीजिए पहले से याँ इतनी प्रॉब्लम चल रही है और तो रूम बदलने की बात कर रहा है सर प्लीज सर मेरी बात तो सुनिए एक बात सर तुझे प्रिंसिपल से मिलने कहा था मिलकर आया सर पहले से उस रूम में एक बिंटर आत्मात्याकर के बढ़े जबान गड़ाता है चल जाए यहां से हमेशा कोई ने कोई प्रॉब्लम खड़ी करता है करता है करता है करता है करता है एक्सक्यूज मी दिन चरिया अख्वार का ओफिस यही है ना हाँ बेटी लेकिन ओफिस बंद हुए तो छे महीने हो चुके हैं अभी आप लोग क्यों आया है यह ओफिस बंद क्यों हुआ अब किताब कौन पढ़ता है बेटी फेस्बूक और वाटसप में ही अपना समय बरबाद करते हैं इसलिए उसे बंद करके पबलिक लाइबरेरी में बदल दिया गया है यह छे मैंने पहले की आयोई नियूज है इसके बारे में ज़रा डिटेल्स चाहिए आप कौन है यह लीजिए मैं इस चैनल की एमजी हूँ उपर जाकर लेफ्ट साइड में चले जाएए वहाँ परेके स्टोर रूम होगा आप जिस नियूज के बारे में जानने आये हैं उसके सारी डिटेल्स आपको शायद वहाँ मिल सकती है जाकर देखेए क्या आपको अग्स निया है कि वहाँ मिल सकती है जाकर देखेए आपि अपिस्ट कॉलेज के होस्टेल में ना जाए इस रिष्टे की वज़े से आप मात्या जासमिन ज़रा ये नियूज देखो तेज सितंबर को सरकार की जमीन में आर्ट्स कॉलेज में बॉइज होस्टेल बनाया गया Arts और Painting College, उस college में Painting का काम चल रहा था, college building बनाई जा रही थी और उसमें काम करने वाले वरकर पैंटर पलनी ने फासी लगा कर आत्महत्या कर लिए अब तक जहां चल रही है इस आत्महत्या में उसके रिष्टेदारों ने पुलिस में कम्प्लेंट कर दी थी कर पहले बाली कोई न्यूज्स ढूंड़े हैं, हुआ अन्याच ये मूर्थी तो मैंने तुम्हारे कॉलेज में देखी है बाहर जाके पढ़ते हैं करम बाली मेरा नाम है उर्चवन सिरु मलई समराज में काम करने वाला मैं एक लेखाक हूँ देखा जाए तो मैं एक पेंटर हूँ देश के सुतंतर होने के 1952 के बाद जमीनदारी आपलिकेशन एक्ट लागू होने लगा था लेकिन कुछ जमीदारों ने कानून को अपना गुलाम बना लिया था और कुछ जमीदार लोगों ने सत्ता को अपने हाथों में लेकर जनता को भी अपने कंट्रोल में रखा था उन में से एक है सिरो मलेई सामराज पर राज करने वाला जामिन वान्तिरायन अपने बायोग्राफी में लिख कर रखो ये बोले इसकी वज़र से इस बुक को मैं लिख रहा हूँ जमिदार ने अपनी लाइफ में काफी वर्क, स्टेचू आर्ट, मैनूट आर्ट, वर्क को सीखना ही अपना लक्ष बना कर जी रहे थे उन्हें जो चीज़ चाहिए थी उसे अपनी जिद से हासिल करी लेते थे बन्हें बन्हें को करता जीोर इंज़ग को कि जमिदार वजभ राजा सहब मैं आप क्या नौकरानी का काम करती हूं राजा सहब तीन महीने से मुझे तनख्वा नहीं मिली है मेरा बच्चा बहुत बिमार है उसके इलाज के लिए पैसे नहीं है अगर आप मेरी तनख्वा दे देंगे तो आपका बहुत एहसान होगा पुन्नी राजा सहब आपको उपर बुला रहे हैं चलो मुझे छोड़ देजिए राजा साम मुझे छोड़ देजिए नहीं राजा साम छोड़ देजिए मुझे अगर मैं माजई तो मेरा मेट्रा भी भूग से मर जाएदा राजा साम मुझे छोड़ दीजिए मत मारिये मैं हाँ जोड़ के बिंती करती हूँ आज के बाद मैं इस तरब कभी नहीं आऊंगी छोड़ देजिए उस जबीदार का सोभाव बहुत ही अच्छा था इसलिए मैं उसकी बायोग्राफी लिखना चाता हूँ लेकिन जब उनके साथ मेरे सफर करना शुरू किया तो उनका भयानक चेहरा भी मुझे दिखने लगा बायोग्राफी का आर्थ ये है कि जो सच है वही लिखा जाता है और यही मेरे जिन्दगी का लक्ष भी है आसुरिये एक मिनिट मैं जमीदार की जिन्दगी के बारे में लिखनी आया हूँ उनके बारे में आप कुछ बता सकती है जमीदार का जो भयानक चेहरा है उसकी वज़य क्या है ये लोगों से मैंने सुना जमीदार अपने वन्श को आगे ना पढ़ा पाने वाला एक नामर्द था इसी कभी को छोपाने के लिए वो औरतों का जानूरों की तरह शिकार करता था और ऐसा करके उसे खुशे मिलती थी तके जड़िया तरह्वा आइवार येढ हाद करता यजरा करता ना भूब नामर्वारुयां शिकूदा सिह। जहादी आप्शे करता ए में आपर दूाराम नॉम भॉआीर भार शॉपर टॉल मनुच्त तॉआे नॉआत्यू नॉमस्ते लाँ साउ माफ कीजेगा मैं आपको देख नहीं पाया आपका हिसाब किताब कैसा चल रहा है बहुत ही अच्छा चल रहा है राजा साब मैंने सुना है कि आप अपने किताब में मेरे बारे में कुछ गलत लिख रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं है राजा साब डरिये मत लोग चाहे कुछ भी कहें पर मुझे आप पर पूरा भरुसा है क्योंकि हम आपको अच्छी तनख्वा और इज़त देते हैं मेरा नाम और प्रसिद्धी बिगड़ने ना पाए जी जरूर इसका हिसाब जल्दी खतम करो, राजा सहब आने के बाद पूछेंगे हेई रुको, कहां जा रहे हो, राजा सहब की आर्ट गैलरी देखकर मुझे कुछ लिखना है आर्ट गैलरी में जाने की किसी को अनुमती नहीं है बेटा, ये राजा सहब का ही हुक्म है देखिए मैं राजा साहब के जीवन के बारे में यहां लिखने आया हूँ और मुझे यहां पे सारे अधिकार दिये गए हैं यह उनकी जिंदगे में कितना महत्पूर्ण है आपको तो पता ही है फिर आप मुझे क्यों रोक रहे हैं ठीक है जा अच्छा अंदर ऐसा क्या है क्यों किसी को जाने की अनुमती नहीं है अब मैं तुम्हें क्या क्या बताओं बहुत ही महत्पूर्ण मूर्तियां हैं बहुत कीमती चीज़े हैं उस रूम में और उन सबसे बढ़कर बर्मा से इंपोर्ट किया हुआ एक माया आइना उसके अंदर है वो साधारण नहीं है वो बहुत चमतकारी आइना है अगर तो वो साइने के सामने जाकर खड़ा रहोगे तो तुम पिछले जनम में कौन थे ये तुम्हें सच में दिखाई देगा सच में? हाँ तुम्हें तो राजा साहाब ने सभी जगों पर जाने के अनुमति दी है न? तो जाओ लोपेश है तुम्हशे है तुम्हें अना ही जाँ अवट कर दो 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 पन्यूस एिफ दो एग पन्यूस ठो स्टार दो मैं पन्यूस एंद है क्यों सिद्धा मेरी कुंडली देखे तुमने क्या लिखा है उसमें वो जो भी है बताओ मैं आपसे कुछ छिपाना नहीं चाहता हूँ अभी आपका दोश काल चालू है और तों के श्राप की वज़े से आपको फुत्र नहीं होगा महालक्षमी भी गुजर चुकी है जिस उमीद से आप लड़के की परवरिश कर रहे थे वो भी मर चुका है आपका वंश आपके साथ खत्म हो जाएगा और सारी जायदाद आपकी सरकार को चली जाएगी मुझे पता है सिद्धा तुम जो कह रहे हो वो मैं सपने में देख चुका हूँ अगर किस्मत में यही लिखा है तो उसे कोई नहीं टाल सकता इस बारे में मुझे कोई दुख भी नहीं है कितने भी साल बीच जाएं पर लोग मेरे नाम को याद रखें इसका उपाए बताओ मुझे उपाए है राजा सहब यहाँ से 50 किलो मिटर की दूरी पर वन्नाधी पारे नाम का एक जंगल है बड़ा ही कमाल का जंगल है उस जंगल में रहने वाली मली नाम की एक लड़की कनेही को दिया जलाकर उसे भगवान मानती है वो लड़की बहुत ही पवित्र है एक आर्ट गैलरी बनाकर उसके नाम पर करें तो आपका नाम रोशन होगा लेकिन ये काम इतना असान नहीं है राजा सहब कॉलेज बनाने कितनी भी जल्दी क्या है राजा सहाब मेरे चले जाने के बाद भी मेरा नाम रोशन रहे सिर्फ इतना ही नहीं है आने वाले समय में शिक्षा बहुत ही बड़े फाइदे वाला सोदा बनेगा इसलिए क्यों उर्चवन तुम कुछ नहीं कह रहे अच्छा विचार है राजा सहाब लेकिन जंगल में रहने वाले लोगों के बारे में सोचता हूँ तो अजीब सा लगता है उनकी फिक्र तुम्हें क्यों है राजा सहाब आपने जिसे बुलाने के लिए कहा था वो आया है नमस्ति राजा सहाब मैं मलम गुरी से आया हूँ तुम्हारे हमें एक कॉलेज बनाने वाला हूँ उसे बनाने में हमें तुम्हारी मदद चाहिए तुम्हें जिस चीज की जरुवत होगी तुम्हें मिल जाएगी ठीक है राजा सहाब अच्छा ये बताओ सुना है तुम्हारे हाँ आना इतना आसान नहीं है हाँ राजा सहाब हमारे बिरादरी के लोगों को जंगल के अंदर जानी नहीं देते हैं उसमें से एक मली नाम की लड़की है उसके लिए जंगली सब कुछ है और जंगल के लिए वही सब कुछ है बहा प्टाज़ के लोग भारी मृ Mexican कष्याल अच्छ़ ऌफ क्षफ क्षछ़ सकतर्ळ बारिश के बादल को समुद्र की तरफ जाने से रोक कर इस जंगल में बारिश करके हमारे लोगों की रक्षा करना पंची जी कुद्र के साथ जो लोग जीते हैं और मरते हैं बारिश चाहिए तो बारिश करवाते हैं बारिश नहीं चाहिए तो उसे रोकते हैं यह शक्ति मल्ली के पास है राजसाब आपको मैं एक बात बताना चाहता हूं क्या है बताओ आपने जिस लड़के को गोद लिया था वो एक हाथ से में मारा गया था आपको यह पता है न लेकिन सच वो नहीं है उस दिन सुभा सुभा पल्ली की पूजा करने के लिए मल्ली एक कुंची का फूल लेने गई थी तब ही मली यह चोर कौन है बेटी अपने जंगल के अंदर घुसकर इसने गर्वती हिरन को गोली मार दी है हिरन ने अपने बच्चे को जनम दे दिया इसलिए मैं आज इस हिरन के बच्चे को बचा पाई हूं इसका पती भी नियम कानूर नहीं मानता था गर्वती ह होने के बावजूद अपने बच्चे का खयाल ना करते हुए इसने उसे बाहर निकाल दिया और तुमने तो एक गर्वती हिरन की जान ले ली रुक जाओ अरे रुक जाओ मारने की ज़रूरत नहीं है शेर यहाँ पानी पीने आने वाला है शेर खुदी देख लेगा यह भी सही है यहाँ जो भी बुरे इरादे से आएगा उसका अन्त यही है वो जब तक जंगल में रहेगी हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो जो बोलती है लोग वही करते हैं यहाँ की जनता आदिवासी जनजाती की है अपने छोटे छोटे जोपड़े बांध कर कई पीडियों से जंगल और पाणों के बीच में अपनी जिन्दगी बसर कर रही है इनकी जनसां क्या बहुत काम है और बहुत खुश रहते हैं यह लोग जिस जगह पे रह रहे हैं उस जगह का नाम है वंधी परई परेश शुनो तितिली तितिली क्या हो अरे चला की हो रहा तू तितिली दिखी जो खत्री की निशानी है लगता है हम पर कोई मुसीबत आने वाली है हरे बेटा टाइम हो गया लैब्रेरी को बंद करना है बुक वहाँ पर रख कर आ जाओ क्या है क्या है क्या है कि अवज़े कि अवज़े, कि में एकि अवज़े की अवाई शिदो प्राइब अर्मचार स्टाह कि अवैयोरा इज भी अवाई नवाई नवाई जादे शबरांख अरुशा हो बादें, ुज़े अवाई। कि प्रोमेनिट सब्जेक्ट में भूस बहुत इंपॉटेट है कि नोज एकदम शार्प होना चाहिए सब्सक्राइब हैलो सब्सक्राइब करने के बाद पता चला है कि उसने अलोव मैजिक मश्रूम ड्रक्स लिया हुआ था एक्जेक्टली सो हो सकता है कि वो नशे में फिसल कर गिर गया हो मेरे ख्याल से ये एक एक्सिडेंट है जब हम लोगों ने रूम के कपबोड चेक किये तो हमें बहुत सारे ड्रक्स मिले इन फेक्ट हमें बहुत सारे रूल रेगलेशन्स फॉलो करने पड़ते हैं वो उन सारे रूल्स को केंटिन के लड़कों के मदद से तोड़ता था उस केंटिन के लड़के को हमने निकाल दिया है तो क्या उस लड़के के पैरेंस को बता दिया आपने यस आफ़ोर्स मैडम एक छोटी से रिक्वेस्ट है ये बात प्रेस वालों को पता नहीं चलनी चाहिए वरनेस कॉलेज की रेपुटेशन खराब हो जाएगी सब्सक्राइब करेंस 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 कुछ बताना था यार लगता है कि साइमन ने सुसाइड किया है यह सुसाइडे तू कैसे कह सकते हैं वो तो पैर फिसलने की वज़े से गिर गया था साइमन के मरने के कुछ दिर पहले मैं उसके साथ ही था मुझे साइमन से कुछ काम था इसलिए मैं साइमन के रूम में गया था साइमन साइमन इस त्रिमर मैं साइमन साइमन मेरे घर से कॉल आया था तो मैं वहाँ से चला गया उसके बाद ख़बर में लिगी उसकी मौत हो गई सर हाँ आज आमदन सर आपको एक जरूरी बात बता लिए सर उस रूम पर होने वाली यह तीसरी आत्महत्या है मेरे होस्टल में आने से पहले उस रूम में एक पेंटर आत्महत्या करके मरा है अगर तुम्हें लगता है कि रूम में प्राबलम है तो मैं वार्डन को बोलता हूं तुम रूम चेंज कर लो अरे सुनो तितली तितली दिखी जो खत्री की निशानी है लगता है हम पर कोई मुसीमत आने वाली है इसका नाम है कर्म बादि ये बंदी का भाई है जंगल में कब क्या होने वाला है उसे उस चीज की पूरी जानकारी रहती है ये कुदरत से सीधा बात चीट करता है भविश्य में क्या होने वाला है उसका उसे पहले से ही अंदेशा हो जाता है लेकिन यहां के लोग इसे पागल समझते हैं पर इसे पूरी तरह समझने वाले यहां सिर्फ दो ही लोग हैं एक कुदरत और दूसरे उसकी बहन मन्ली राजा साथ उधर हेरन है राजा साथ लगता है यहां आसपास शेर है आप यह रुकिये तेरी वज़ा से राजा साथ को निशाना चूप गया है राजा है तो हीरन का शिकार करेंगे है चेर हीरन का शिकार करके खाता है तूसे क्यों नहीं रोकती है को शिकार करता है अपने भूप मिटाने के लिए तुम्हारी तरह शौक के लिए नहीं तेरी तो रुक जाओ मल्ली खुलेली के बच्चे को बहुत देज बुक हारे जली चल आती हुँ दिदी आजा सब यह है वो मल्ली यह मल्ली नहीं है हिरन है हिरन यह लेप लगाने के बाद तो ठीक हो जाएगी ठीक है मल्ली टेकुस पंजी नहीं है लाश को नोज कर कोई खा रहा है देखो हिरन के बच्चे को छुपा देना चाहिए अगर उसे देख लेंगे तो उसे उठाकर ले जाएंगे अगर अगर तुम्हारे बाप की है क्या सारे के सारे गवार है कल से तुम में से एक भी यहां दिखाई नहीं देना चाहिए बड़ो या दिलिप कुमार बनने एए कौन बोल रहे है नहीं साहब वो नहीं है साहब आप तो बिल्कुल दिलिप कुमार की तरह गोरे दिखाई दे रहे हो जैसा आप कहेंगे वैसे ही होगा साहब ए तटकुली तुझे बहुत मजाग सूज रहे क्या साहब सदियों से हम इसी जंगल में रह रहे हैं इस जंगल और हमारे बीच में मा और एक बच्चे का रिष्टा है हमें इससे अलग करने की कोशिश मत करिए यहां बहुत सारी बीमारिया फैल रही है इसलिए जगए खाली कर दो नहीं तो सड़ जाओगे साहब आप हमारे बारे में चिंता मत कीजिए हमें जरूरत की सारी चीज़ें मिल जाती हैं साहब आप लोग यहां आकर नई बीमारिया मत फैलाइए साहब यही हमारे लिए काफी होगा इस जंगल से चले जाओ और इंसानों की जिंदगी जीओ तभी तुम्हारे दिमाग में अच्छी बाते आएंगी यह जंगल जो हमें सिखा नहीं पाया तुम्हारा शहर हमें सिखा देगा क्या हम लोगों के बीच उचनी जैसा कोई भेदभाव नहीं है और तुम लोग अमीर गरीब के नाम पे लड़ते रहते हो एक दुसरे के बुराई करते हो हमें कुछ ना मिले तो भी कोई परवा नह लेकिन जो मिल रहा है वो सबको एक समान मिल रहा है वो तुम्हारी दुनिया में मिलेगा क्या सर यह लोग क्या कह रहे हैं यह लोग खाली नहीं करेंगे साब एई देखो, तुम्हारी बाते सरकार नहीं सुनने वाली, लेकिन सरकार की बाते तुम्हें सुननी पड़ेगी, यह जंगल अब सरकार के हाथ में हैं, मैं तुम लोगों को तीन दिन का समय दे रहा हूँ, तीन दिन के अंदर अगर इसे खाली नहीं किया, तो हम अपने तरीके इसे खाली करवाएंगे, समझ गए? बेतर हैं खाली कर दो. तुम्हारी बेहन एकदम अक्यली है, उसने खाना खाया या नहीं, सोई की नहीं, यह सब नहीं पूछोगे, ठीक है, पूछने की जरूरत भी नहीं, साथ में तो रहना चाहिए न, जब देखो जंगल में भटकते रहते हो, गिए हम्हारी आ हमारी रक्षा के लिए पल्ली जी आने वाली है उसके आते ही हमें कोई नहीं मिटा सकता यह कैसे कह सकते हो पल्ली जी ने मुझसे खुद कहा दो दिन पहले जब तुमने कहा था कि यहां कोई खत्रा आने वाला है तो मैं बहुत डर गई थी कि कहीं हमारे अपने लोग खत्म ना हो जाए लेकिन आप वो डर नहीं है हमारी रक्षा के लिए पल्ली जी आने वाली है ना क्या है मली कुडियों बहुत से हाथी आ गए है चलो उन्हें भगा कर आते हैं मैं नहीं आओंगा एक कर्म भाली हाथी भगाने का तरीका सिर्फ तुझे ही आता है चलना है हमने अगर छोड़ दियाता सुबा तक सारे जोपने तबाह करतेंगे चलो चलो आओ मारे साथ चलो चलो अरे चलो भाया मली तुम उससे बोलो तभी वो सुनेगा जाके आईए भाया मारी की बात सुनकर वो मासूम लोग हाथी को भगाने के लिए काफी जोश में आगे बढ़ रहे थे लेकिन मारी का प्लान कुछ और ही था भुक बाल जाओर मारी की अलो और को भगाने राहाँ आगाने का मूप प्राभाया के दकर लिए झालो भाग molar सुचके फफस ए तुम यहां क्या कर रहे हो बाहर जाओ जोर की भूख लगी थी इसलिए तुम्हारे पास मैं यहां खाना खाने आया हूँ अपने शौक को गाहों के अंदर ही रखो यह जंगल है काटके फेक दूँगी यहां से इज़्जत से चले जाओ वरना धर से गर्दन अलग कर दूँगी सही कहा पर वो गर्दन मेरी नहीं तुम्हारी अपनी होगी खून से लत्पथ यकेन नहीं हो रहा हुँ हाँ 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 लुणसे कहें लिते हैं हुआ हृए है हम फजल वूझ खब खार हम ची खार खार हम ऐаф हम पार हम ब तर," रहने है मिजल पना हम इस हाब आ आ ता ब। जो आी परोगए हैं आ आ आ आ आ आ आ आआ आ आ आ आ आ आ आ आ आ सब दो मैं वापस आऊंगी फिर तुझे मौत के घाट उतारूंगी के लुझे तुल कर दो मल्ली की मौत तक ही इस बुक में लिखा है उसके बात क्या हुआ होगा समितार ने ही मल्ली का कतल किया था वहाँ के लोगों को पता है वहाँ के लोगों के साथ क्या हुआ होगा है कि हुआ कि हुआ है हुआ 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 है अनू, हमने तमिल रैटर से लिखवा कर एक डॉक्यमेंट्री खी थी नहीं क्या था उसका नाम, रैटर मधिवावन, जिसका हमने इंट्वी किया था, उसका नमबर मुझे भेज ना, प्लीज, ठीक है, भेज दियूँ, हलो, हाई सर, मैं जास्मीन, तमिल रैटर से बारे में हमने एक डॉक्यमेंट्री की थी, उसके लिए आपको इंट्रवी लिया था, याद है आपको, हाँ, जास्मीन, मुझे याद है, अभी किस लिए फोन किया, सर, आइनीड फेवर, बोलो न, उर्चवन जो रैटर है, उनकी कुछ डीटेल्स चाहिए, बहुत जरूरी है, हाँ, उर्चवन, हाँ, उर्चवन नाम का एक पुराना रैटर था, उस जमाने में उनका काफी नाम था, ठीरा रभी नाम का एकबार में लिखते थे, लेकिन अभी वो कहाँ पर है, मुझे कुछ नहीं पता, अगर उनके बारे में कुछ पता चला, तो मैं तुम्हें फोन करूँगा, ओकी सर, थैंक्स, हलो, उर्चवन के बारे में मुझे एक खबर मिली है, उर्चवन उनका निकनेम है, उनका असली नाम है परम जियोती, इस नाम से वो बहुत सालों से लिख रहे हैं, लेकिन अभी कुछ सालों से उन्होंने कुछ नहीं लिखा है, वैसे वो कहा है, पता चल गया है, उनका एड्रेस में तुम्हें मैसेज करता हूँ, थैंक्यू सर, सब्सकイार इस में मारेशने झाले यहीं o तुम्हें करता है, लिख रहा हैं, बहां झाले अ क्याता है, तो दुम्हें उनका उनका पता है, ईुम्हें को तुम्हें ऊचोंसारी जोंट वी देता है, जनका डहाँ जरना में जकिता है, पतले जो से फ prev slips रख की है, प्या रहे ओॉपी जो जो मिल Gmail का दिम प्रवल्व जो बाइजा यहादए जराख। सब्सक्राइब गज़ करें सर सर कौन है बैटा नमस्ते सर हम वनथी परही से आए है क्या बात है बेटा सर जमीदार वन्ति रायन के जीवन पर आपे किताब लिख रहे थे ना उसी बारे में आप से कुछ बात करनी थी हमें उसके बारे में कुछ बात नहीं करना चाहता आप लोग जाए है यहां से दादा जी खाना आ गया है कुछ चाहिए होगा तो मुझे बता दीजीगा उस कहानी का अंत जाने बिना हमारी जिंदगी एक सवाल बन कर रहे गई है सर मैं समझा नहीं उस कहानी में जो चल रहा है और हमारे होस्टिल में जो सुसाइड हो रहे दोनों के बीच कुछ तो संबंध है उस कहानी का अंत हमें पता चलेगा तब ही हम अपने आपको बचा पाएंगे ठीक है बैठो मली की घटना के बाद जमीदार के जिंदगी पर किताब लिखने का मेरा मन नहीं हुआ वहां पर रहने वाले लोग पालीची का अगला जनम देख रहे थे मली के गुजरने के बाद उसकी समाधी के सामने प्रार्थना करना शुरू कर दिया वो सच्चे मन से प्रार्थना करेंगे तो मली उसे जरूर पूरा करेगी ऐसा उन्हें विश्वास हो गया था लेकिन वो विश्वास ज्यादा दिन नहीं ठीका कर्मबाली वहां के लोगों को छोड़ कर जंगल में कुद्रत के साथ अकेला जीने लगा और हर पूर्णिमा के दिन पाली ची को प्रणाम करने के लिए आता था और ये बात वो कभी नहीं भूलता फॉरेस्ट आफिसर्स ने उन्हें तीन दिन का समय दिया था और आज वो तीसरा दिन था हरे तु किसके इशारे पर यहां आकर हमें तंकी दे रहा है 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 कुक खाल ओर आ ख कर अ झाल झाल थीí है है कर लो बार ख गर लो था गढ़ा है कर दो मैंनननननन Mig रहा है कर जक ख ख ऩक Schर लो तेट है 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 इसकी तो सुनो आखरी बार तुम दब से बोल रहा हूँ मैं चुप चाप चले जाओ यहां से अगर नहीं गए तू एक एक को खड़ा करके गोली मार दी जाएगी इन सब की वज़े वो जमीन थी उन लोगों ने उनकी खेती घर सब कुछ आग लगा कर चला दिया कुछ लोग अपनी बीवी बच्चों को लेकर उस जगह से चले गए और एक रात मल्ली हमेशा कहती थी कि बाहर के लोगों को गाव में नहीं आने देना चाहिए हमने हमारी मल्ली को गो दिया हमेश जगह छोड़ कर कहीं चले जाएंगे हेई ये हमारे लिए कोई नई बात नहीं है अंग्रेजों के जमाने से हमें मार मार कर भगा रहे हैं ये लोग इस जंगल को खत्म कर देंगे उसके बाद पीने के लिए एक बून पानी भी नहीं मिलेगा फिर एक दिन इनसान खुद अपना पेशाब पीने पर मजबूर हो जाएगा ये पेड ये पौधे ये सारे पंची सब अपने ही परिवार है इस जगे को छोड़ना और शहरवालों के तलवे चाटने से अच्छा है कि हम इसी जमीन पर रहते वे मर जाए किसी भी आदिवासी को घुलामी के जिन्दगी जीने से अच्छा है कि वो खुद को ही मार ले उसके बाद उस जमीन पर कॉलेज बनने का काम शुरू हो गया कुछ दिनों बाद लोग बिमारी से मरने लगे उनके पास पैसे थे फिर भी वो अपनी जान नहीं बचा पा रहे थे वो अपनी जिन्दगी के आखरी दिन उस कॉलेज में रहना चाहता है जिसे वो बना रहा था लेकिन वो सपना भी पूरा नहीं हुआ इस कहानी के हिसाब से सिर्फ दो लोग ही जिन्दा है एक है उर्चवन और दूसरा है करमबाली करेक उस रात को भी पलेची अमनमूर्थी के पास जिसने भी देखा न वो सही है क्योंकि उस दिन पूर्णे मा थी अगर उससे मिले तो याद महते जो हो रही है उसके बर में पता चल सकता है राजश कहा है पता नहीं यार हुआ है थार आफे झाल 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 राजेश, जाओ अधिसा, वागिल किदर हर्कते कर आई छोड़ छोड़ राजेश, लेख राजेश, हेई अरामसे, अरामसे, अरामसे दुवाद में यंदर ठेक, चल्वा निक्रो, जल्दी इसे नोटिस वर्ड में लगा दो जी साब गुड मॉर्निंग सर गुड मॉर्निंग सर क्या तकलीव है तुम्हे रोम बदले से सब ठीक हो जागा तुमने कहा था राजेश कैसा वाडन सर, डॉक्टर कह रहे हैं कि वो कॉमा में है सोना तुमने सर, आपसे इक बात करनी है मुझे बलो क्या है उस पेंटर के आत्महते के बारे में जासमिन एक नियूस का पता लगा है उस नियूस के बारे में पता करने के लिए हम उस अकबार के आफिस में गए थे तभी ओर्चो नाम के एक राइटर के पास अपने कॉलेज को बनाने वाले जमीदार के जिन्दगी के बारे में लिखे हुई एक बुक हमें मिली मल्ली के मरने तक ही उस बुक में लिखा हुआ था गोर्चो नाभी भी जिन्दा ही है सर मैं और जासमीन उनसे जाकर मिले और उन्होंने उस कहानी का अंध भी आमें बताया उस कहानी में जो घटनाए हुई थी और यहां जो सुसेड हो रहे हैं उनका कुछ तो कनेक्शन है करमबाली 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 उस रूम में रहने वाले सब मर क्यों रहे हैं प्लीज महरवानी करके बताईए वहां हमारी विरादरी के लोग मली की समाधी के सामने प्रार्थना करते थे तुम लोगों ने वहां कबजा करते उसे आप अवित्र बना दिया और हमारी विरादरी को भागा दिया हमने तो उस रूम को बंद कर दिया है, फिर आत्मा जये क्यों हो रही है बंद कर दोगे, तो सब कुछ खात्म हो जाएगा फिर इसे रोकने का उपाई क्या है जब तक मल्गी पूर जनम लेकर जमीदार को ना मार दे तब तक यह हत्याएं होती रहेंगी होती रहेंगी अरे होती आत्मा कोड़नी का जार जमीदार के वाचार जुक यह होती रही है तुझे है यह है इसक वेज़ मेंद कि अलन λ गल झाल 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 कुछलोगों को पिछले जनम का सब कुछ याद रहता है और चुवान दोखे बाज दोखे बाज झाल नागराच, नागराच, नागराच मैंने जो किया है वो बहुत बाला गुना है मुझे कुछ मत करना राजा साब तुम्हें जिंदा छोड़कर सबसे बड़ी गलती की मैंने राजा साब राजा साब राजा साब करमबाले के हिसाब से देखा जाए तो जो आत्महत्याएं हो रही हैं वो बलियल लोगों की आत्महत्याएं आए हैं लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आ रही है भूत और पुनरजनम के बीच क्या संबंद हो सकता है संबंद है क्यों कि किसी की भी आयू पहले लिखी जाती है और जब उसकी आयू खत्म हो जाती है तो वो मर जाता है फॉर एग्जामपल किसी का कतल हो गया या किसे ने आत्मत्या कर ली तो वो इस इंसान की आत्मा प्रेत आत्मा बनकर घुमती रहती है जब उसका समय खत्म होता है तब उस आत्मा को पुनर जनम मिलता है मैंने भी उस बुक को पला था जमिंदार ने जब मल्ली का कतल किया तब रेड मून दे था और आज पचास साल बाद वो रेड मून दे आने वाला है और आज रात को मल्ली कौन हे पता लगाना है जमिंदार कौन हे ये भी पता लगाना पड़ेगा वरना उनका अगला टार्गेट तुम और राजेश हो सर यही हमारा पुनर जनम है ये कैसे पता लगाएंगे पिछले जनम और इस जनम के बीच में संभंध है अगर तुम्हें किसी पर डाउट है तो उससे मेरे पास ले कराना पिछले जनम की रेग्रेशन चिकित साथ हम उसकी पहचान कर सकते हैं पुनर जनम और इस जनम के बीच में संभंध है इस मूर्ती को मैंने पहले कभी देखा है ऐसा लग रहा है मैं इससे रिलेट कर सकती हूँ यह क्या है यह पुनर जनम होने का संभल है अच्छली थे पास वान फोर बर्थ वान फोर डेद और फोर रिबर्थ सर ओके है मादन तुम एक मिनट यहीं रुको चलो जाओ कूल नो इशूज कम जाओ रिलक्स हो जाईए मैं अभी इस कैंडल को जलाऊंगा कम क्लोजर तु दे कैंडल एंड सी दा फ्लेम ओके और एक बात यह सब मैं मदन की भलाई के लिए कर रहा हूं कम क्लोजर शिर्फ फ्लेम को देखोंग को अउली द फ्लेम अंदर लोगों इड आपनी सास को देरे देरे अंदर लो ओल इड ऑर असकेंड शांस धीरे दीरे बाहर अच्छूरो, हाईसी, हाईसी, हाईसी जसम्न, जसम्न जसम्न, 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 जसम्न कर दो कर दो कर दो कर दो अभी तुम्हें पिछली जनम के सारी बाते याद आजाएंगे कर दो कि अभी जनम कोरे सारी याद मन को Leah SIM कि अनम को districts अभी बाते थापते तो में याद इंतो जास्मिन तुम हो ना मनली है तुम ही हो ना मनली जमीनदार याद आए का तुम्हें बोलो क्या जमीनदार याद आ रहा है तुम्हें हल्मान नाद आए पिछला जन्म और इस जन्म के बीच में संबंध है अगर वो पिछले जन्म में लड़का था इस जन्म में मक्ही हो सकता है, चीटी हो सकता है, साफ हो सकता है, लड़की हो सकती है, कुछ भी हो सकता है उस रोम में जो भी रहता उसके साथ कुछ होता सिर्फ तुम्हारे साथ कुछ नहीं हुआ क्यों ये बात मेरे दिमाग में नहीं आई अगर मुझे पता होता तो मैं तुम्हें पही मार कर दपना देता हुआ क्यों पता है खठयां। कर थसन, कर दो दो कर दो कर दो है हग हume प्ठछान से ए प्रवा नाइक ने ए ए जते हैं ह्ट प्ड़र वर्ण ह२ चॉ प्ड़र हुर रे हुर्ण अच बढो हुआ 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 प्ठक हुआ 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 अगग और लग्जुग कर सकते हैं पंग बत्याओ उनल्हें ठयाल अग्ग उनल्हें अग्ग आग अगप अगग प्यूव श्टोल व्क प्यूव और उच्छाओ मली उच्छाओ अपनी जंगल का सर्मनाश करने वाले को जिन्दाबद छोड़ो उच्छोड़ो एफ कंवाल व उच्छाओ उच्छोक्छाओ . О, हुझा प्रार ट्रा उब तो घ्टर जेंगाед उच्छाओ कि अ कि stirring, क्हिru की, व्लुवी जिमने, ही जिто सब्सक्राइट, सुस्या juríd़ुथ मतन, यह, मतन, आदं, मिर्या बाद offerings, प्लीज, मिर्या बाद कि aiming मुझेर, मतन, आदन, मिर्या बाद Fields, कुला दो, मुझे पोतो, मतन, मतन lucky मतन, मतन, मतन,认 दे कि लिए झाल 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 पिश्पक्राव आख कुल नहीं पॉप्राव सुप्राव पॉप्राव हेलो जैस्मिन मैं श्री बोल रहा हूं अहां श्री बोलो राजिश कोमा से बाहर आ गया है मैंने मदन को कॉल किया पर उसका फोन स्विच आ रहा है तुम ज़रा उसे बता दूगी फ्लीज शूर करने से बता पर से बाहर हैं। झाल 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 झाल